हेलो दोस्तों, डेटा पैटर्न्स आईपीओ के बारे में बात करेंगे। बहुत ही अच्छा रिस्पांस इसको मिला है। क्या है फाइनल सब्सक्रिप्शन के फिगर्स, वो हम बात करेंगे। important dates आपको कौन सी ध्यान में रखनी है, ग्रे मार्केट प्राइस क्या कहता है, लिस्टिंग के समय क्या एक्सपेक्टेशन आप रख सकते हैं, आपने अप्लाई किया है इस आईपीओ में तो क्या allotment के चांसेस रहेंगे, और लास्ट में बिजनेस से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स दोस्तों इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। देखिए, जब हम डेटा पैटर्न आईपीओ की बात कर रहे हैं तो 600 करोड़ से थोड़ा कम का ये आईपीओ था, 588 करोड़ का, और आप देख सकते हैं 120 गुना ये सब्सक्राइब हुआ है, मतलब बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। और तीनों कैटेगरीज, क्यूआईबी कैटेगरी की जब आप बात करते हैं 186 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब हुआ, फिर एनआईआई कैटेगरी 260 टाइम्स। अब एनआईआई कैटेगरी का ओवर सब्सक्रिप्शन का एक हिंट तो आ ही जाता है कि आईपीओ जो है एक अच्छा खासा listing gain दे रहा है। रिटेल सब्सक्रिप्शन की बात करते हैं 23.6 टाइम्स। अगर आप रिटेल इन्वेस्टर हैं तो आपके allotment के क्या चांसेस रहेंगे उसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, हमने वहां पर तो देखा, लेकिन एप्लीकेशन के हिसाब से देखेंगे तो 19.9 टाइम्स है, मतलब ऑलमोस्ट 20 गुना है, 20 गुना ये सब्सक्राइब हुआ है। इसमें कुछ रिजेक्शन हो सकते हैं, सब कुछ हो सकता है, एक पिन पॉइंट डेटा बता पाना मुश्किल है, लेकिन रफली 19 में एक का चांसेस है। मतलब चांसेस जो है अगर आप यहां पर देखेंगे तो थोड़े से टफ लग रहे हैं। तो ये एक चीज है जो मुझे लगता है आपको जरूर जानना चाहिए। इस आईपीओ में बम्पर रिस्पॉन्स हुआ है रिटेल इन्वेस्टर्स का, लेकिन जब आईपीओ अच्छा होता है, listing gain के लिए अच्छा होता है, तो फिर वहां पर ओवर सब्सक्रिप्शन भी हो जाता है, और वही इस आईपीओ के साथ भी हुआ है। important dates कौन सी है जो आपको अब जाननी चाहिए? इकतीस, इक्कीस तारीख है 21 दिसंबर, लेकिन लिंक जो है वो 22 दिसंबर को एक्सपेक्टेड है। 21 तारीख तो बेसिस ऑफ allotment जो है वो बाहर आएगा, तो लिंक 22 है, तो 22 जो दिसंबर है सबसे इंपॉर्टेंट डेट होगा। लिंक को हम शेयर कर देंगे दोस्तों। हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसके साथ भी आप जुड़ सकते हैं, लगभग 1700 मेंबर्स टेलीग्राम कम्युनिटी में भी हो गए हैं, तो वहां पर भी आप जुड़ सकते हैं। वहां पर भी हम एनालिसिस और इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स के बारे में जानते ही रहते हैं। 23 तारीख को शेयर क्रेडिट और 24 तारीख को लिस्टिंग जो है इसकी एक्सपेक्टेड है। अब क्या लिस्टिंग के समय आप एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं? फिलहाल gmp जो है, जो अलग-अलग जो, जो हमने रिसर्च की है, ग्रे मार्केट की, सेकेंडरी रिसर्च की है, वेबसाइट्स देखी है, तो 60% बता रहा है, जो मुझे लगता है एक डिसेंट है। बट हाँ, कुछ दिनों पहले जब हम आईपीओ की रिसर्च कर रहे थे तो 80-90% था, तो थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन फिर भी एक अच्छा खासा अभी तो इंडिकेशन है कि listing gain हो जाए। यस, मार्केट अगर चौपी रहती है, अगर मार्केट अगर थोड़ा पैनिक में रहता है तो फिर यहाँ पर जो gmp है ऊपर नीचे हो सकता है। तो मार्केट कंडीशंस के ऊपर ये बहुत कुछ निर्भर करता है। अगर आप देखेंगे ये आईपीओ लगभग 600 करोड़ का, तो जो एंकर इन्वेस्टर्स थे उन्होंने भी इस आईपीओ में इन्वेस्ट किया था। 10 म्यूचुअल फंड्स ने अप्लाई किया था, 18 स्कीम्स ने अप्लाई किया था और टोटल 23 एंकर्स थे। कुछ बड़ी स्कीम्स हो सकता है यहाँ पर आपके भी इन्वेस्टमेंट चलता हो, जैसे एक्सिस फ्लेक्सी कैप है, एचडीएफसी मल्टी कैप है, Aditya Birla Sun Life, Balance Advantage, Nippon India flexi cap, Kotak multi cap, इन लोगों ने भी यहाँ पर इस आईपीओ में अप्लाई किया। अब कंपनी के बारे में जानते हैं, कंपनी करती क्या है, डेटा पैटर्न्स। देखिए डिफेंस और एरोस्पेस इलेक्ट्रॉनिक्स सॉल्यूशन प्रोवाइडर है ये, और ऑर्डर बुक अगर आप देखेंगे 581 करोड़ की है। तो काम क्या करती है, रेडार है, अंडर वाटर इलेक्ट्रॉनिक्स है, एवियोनिक्स है, स्मॉल सैटेलाइट्स है, वो बनाती है। और बिजनेस में अगर कुछ रिस्क देखेंगे आप, आप तो गवर्नमेंट रिस्क ही है, मतलब गवर्नमेंट से ही इनको अगर प्रोजेक्ट मिलते रहे तो, क्योंकि देखिए ये सब जो भी रेडार है, एरोस्पेस के काम है, कौन यूज करता है, डीआरडीओ करता है या गवर्नमेंट की जो इसरो जैसी दूसरी एजेंसीज काम करती है, ठीक है ना। तो गवर्नमेंट तो कॉन्सेंट्रेटेड जो है, कस्टमर्स जो है बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड हो जाते हैं, तो ये एक रिस्क है जो बिल्कुल ध्यान में रखना चाहिए। बाकी अगर दूसरी जो इनके कॉम्पिटिटर्स हैं उनके साथ अगर आप कंपेयर करेंगे तो आ, कुछ सालों में highest EBITDA, return on capital employed, return on equity defence और एरोस्पेस कंपनीज में इसका रहा हुआ है। नंबर्स एक बार जल्दी से आपको मैं बता दूं। देखिए अगर आप देखते हैं सेल्स कितना हुआ है, अगर आप रेवेन्यू की बात करें तो मतलब पूरा पिछला फाइनेंशियल ईयर में, तो टोटल ये सेल्स है 224 करोड़ का सेल्स हुआ है। अब उसमें से कंपनी ने कमाया कितना है, जैसे ये एबिटा है तो 94 करोड़ कमाया है, तो 41 परसेंट का ये मार्जिन है जो मुझे लगता है डिसेंट है। अब उसमें भी फिर बाद में टैक्सेस और बाकी डिप्रिसिएशन वो सब होता है, तो लास्ट में नेट प्रॉफिट कितना आया, 224 करोड़ के सेल्स में 55.5 करोड़ का सेल ये प्रॉफिट आया, मतलब 24 परसेंट का मार्जिन है जो मुझे लगता है डिसेंट है। लेकिन हाँ ये कॉन्सिस्टेंट मार्जिन नहीं है। आप 2019 में देखिए ये 7.7 परसेंट था, फिर बढ़ा फिर बढ़ा। तो अगर अच्छे अच्छे ऑर्डर्स मिलते रहे, ऑर्डर बुक बढ़ती रही तो बिजनेस भी अच्छा करेगा। तो एक थोड़ा कॉन्सिस्टेंट स्टेबल नहीं है, थोड़ा मार्केट के हिसाब से रहेगा, गवर्नमेंट का किस हिसाब से डिफेंस पर फोकस है उसके हिसाब से रहेगा, वहां पर ग्रोथ होता है तो नेचुरली इन सब कंपनीज को फायदा होगा जो डिफेंस में काम कर रही है, चाहे वो एस्ट्रा हुआ या फिर डेटा पैटर्न हुआ या फिर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स हुआ, उन सबको नेचुरली फायदा मिलेगा। अगर आप बहुत रिसेंट का अगर आप बात करें तो 96 करोड़ ये छह महीनों में उनका सेल्स हुआ है और 23 करोड़ का प्रॉफिट है, मतलब लगभग 24 करोड़ का मार्जिन है। तो मार्जिन उन्होंने बचा के रखे हैं, जितने पहले थे उसके आसपास ही है दोस्तों। तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं जो टोटल जो पी रेशियो इसका हो रहा है 56 के आसपास हो रहा है, थोड़ा ऊपर है। यहाँ पर अगर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ कंपेयर करें, अगर एमटीआर के साथ कंपेयर करें तो आपको थोड़ा नीचे आपको देखने को मिलेगा। हमने देखा था एमटीआर टेक्नोलॉजीज के जब आईपीओ आया था बहुत अच्छा रिस्पांस मिला था। मुझे लगता है सेम वैसा ही रिस्पांस इस आईपीओ डेटा पैटर्न्स के आईपीओ को भी मिला है। अपना व्यूज जरूर बताइए, आप क्या कर रहे हैं, आप क्या यहाँ पर आईपीओ के बाद भी अप्लाई करेंगे या इन्वेस्ट करेंगे, आपकी क्या रणनीति रहेगी जरूर बताइएगा दोस्तों। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.